अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं ulearn और मैं हूं हमज़ा ज़ेब। कहते हैं रवायतों की हदें तोड़ के बढ़ो वरना जो तुमसे आगे हैं वो रास्ता नहीं देंगे। आज पंजाब के नौ बोर्ड्स की जानिब से ग्यारहवीं जमात के नताइज का ऐलान किया गया है और नताइज बड़े हैरान कुन रहे हैं। दिस इज़ वेरी अलार्मिंग कि पास होने वाले बच्चों की रेशियो बहुत कम है, जबकि जो फेल होने वाले बच्चे हैं उनकी रेशियो बहुत ज़्यादा हमें दिखाई दी है। आज हमारे साथ स्टूडियो में एक ऐसे स्टूडेंट मौजूद हैं जो ulearn से पढ़ते रहे हैं, यहाँ की जो सर्विसेज हैं उससे जो है वो फ़ायदा उठाते रहे हैं और बहुत कुछ उनको जानने का और सीखने का मौका मिला है। मैं बात कर रहा हूँ Hammad Ahmad की, जिन्होंने 520 में से 460 नंबर लिए हैं। तो बिना वक्त को ज़ाया किए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप हमाद?
वालेकुम अस्सलाम।
खैरियत से हैं?
अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र।
सबसे पहले मुझे ये बताएं, मुझ समेत जो आपको देख रहे हैं वो आपसे जानना ये चाहते हैं, इतने ज़्यादा नंबर आपने कैसे ले लिए?
असल में अभी जब मैं जा रहा था ना बार बार कॉलेज, तो बार बार सर कह रहे थे कि जब दो दिन बाद रिज़ल्ट आ रहा है तो तुम देखना क्या हाल होगा, रिज़ल्ट ख़राब आ रहा है, रिज़ल्ट ख़राब आ रहा है, नौवीं से भी गंदा आ रहा है।
अच्छा,
नौवीं का मेरा ख्याल है इस बार फोर्टी थ्री परसेंट था।
क्योंकि अभी हमने जो रेशो हमारे सामने आई है बोर्ड्स की, जो लाहौर बोर्ड हैं, जो हमारे नाजरीन हैं उनको भी मैं बता दूं, जो लाहौर बोर्ड के नताइज हैं उसमें सिर्फ इकतालीस फ़ीसद बच्चे जो हैं वो पास हुए हैं, जबकि फ़ेल होने वाले बच्चों की जो तादाद है वो उनसठ फ़ीसद है, फिफ्टी नाइन परसेंट बच्चे फ़ेल हुए हैं। जबकि अगर रावलपिंडी के बोर्ड की बात की जाए तो बत्तीस फ़ीसद बच्चे पास हुए हैं, जबकि फ़ेल होने वाले बच्चों की तादाद जो है वो सिक्सटी एट परसेंट है, जो कि दिस इज़ वेरी अलार्मिंग। आप बताएं फिर आपने किस तरह स्टडी को मैनेज किया और क्या आपकी डेली रूटीन होती थी?
मैं बिल्कुल मतलब किताबी कीड़ा नहीं था। मैं घर आता था, घंटा डेढ़ दो घंटे सीज़न देख लिया लैपटॉप पे, फिर घंटा डेढ़ बाद खेलने चला गया।
अच्छा। अच्छा।
घर आके साढ़े छः बजे मैं शुरू करता था, थोड़ा पढ़ता था लेकिन क्वालिटी टाइम पढ़ता था। रट्टा वगैरह मुझे मुश्किल लगती थी। matric में भी मैंने कम लगाया, matric में थाउजेंड एटी सेवन थे, लेकिन इसमें मैंने रट्टा कम लगाया, मैंने कंसेप्ट पढ़ा।
अच्छा।
मैथ की जितनी हो सकती थी मैंने प्रैक्टिस की, केमिस्ट्री वगैरह, फिजिक्स के मैंने लॉज वगैरह सारे किए, और जितना मैं कंसेप्चुअल पढ़ सकता था मैंने कंसेप्चुअल पढ़ा, और लिख के भी कंसेप्चुअल आया।
अच्छा।
शुरू शुरू में मुझे थी टेंशन, क्योंकि पहले बोर्ड का आप देखा जाए रिजल्ट तो फिर वो देखते थे जिसने जिसने कॉपी ज़्यादा की है, बुक वाला लिखा ज़्यादा, उसके ज़्यादा आ रहे थे। मुझे थी कि मैं अल्लाह अल्लाह करे कि बेहतर हो जाए, लेकिन जो इस बार सिस्टम हुआ है उसके वाले से मेरे फोर सिक्सटी।
अच्छा, जिस तरह हमाद हम देखते हैं कि ulearn का एक सिस्टम है, अब लोग चूँकि ulearn का जो पूरा सिस्टम है वो दीगर ममालिक की तर्ज पर बना हुआ है, लोग अब जो है रट्टा सिस्टम ख़त्म होता जा रहा है, जबकि जो है वो थ्योरी बेस्ड और प्रैक्टिकल बेस्ड चीज़ें ज़्यादा स्टूडेंट्स को जल्दी समझ आती हैं।
हाँ जी।
आपका एक्सपीरियंस ulearn के साथ कैसा रहा?
असल में मैं कोशिश ये करता था कि जो अगला दिन मैंने पढ़ना है ना, उसकी मैं वीडियो एक दिन पहले देख जाता।
अच्छा, वीडियो आप देख लेते थे, ठीक है, ठीक है।
मैं पहले, क्योंकि इसमें सारे रिकॉर्डेड लेक्चर थे, अब मैं एक दिन पहले वीडियो देख जाता था, अगले दिन जाता था सर से समझता था, और फिर मैं सर से क्वेश्चन करता था कि सर ये चीज़ मैंने किसी और जगह पढ़ी है, ये ऐसे क्यों है।
अच्छा,
तो उसकी वजह से मैं जितना मेरा कंसेप्ट बिल्ड होता रहा ना, उसका मुझे अभी फ़ायदा जाके फिर फ़ायदा हुआ।
जितनी दफ़ा मैं वीडियो देखना चाहूँ फिर मैं देखता रहता था और मैथ्स के भी मैं ऐसे करता रहता जिसकी वजह से मुझे आगे
अच्छा, उस उस वीडियो में ऐसा तो नहीं होता था कि आप बार बार सवाल करते हैं तो बाज़ टीचर जो है वो इरिटेट भी हो जाते हैं, ऐसा तो आपको सामना नहीं करना पड़ा?
नहीं, वीडियो थी रिकॉर्डेड। अब जो चीज़ें मुझे नहीं समझ आई, एक टैब था आज का क्वेश्चन, अब मैं उसमें लिख लेता था मुझे ये प्रॉब्लम फेस आ रही है।
ठीक है। अच्छा।
अब या तो वो उसका कर लेते थे, सोल्यूशन भेज देते थे, या फिर ऐसे कोई चीज़ हो जाती है जिस तरह रेडियस ऑफ हाइड्रोजन एटम है, अब वो लिखा हुआ सोल्यूशन तो नहीं समझ आएगा, तो उसकी अलहदा वीडियो बन के आ जाती थी कि आप वीडियो देख के समझ लें।
ठीक है। मतलब जो आस्क एक जो है वो ऑप्शन आपको मिलती थी, आप उसमें कोई भी क्वेश्चन जो है वो पुट करते थे और उसका आपको आंसर मिल जाता था।
हाँ, एक या डेढ़ घंटे के अंदर मिल जाता था मुझे आंसर।
ठीक है। आप क्या समझते हैं ये जो ऑनलाइन सिस्टम है, जो ulearn से बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो इस्तिफ़ादा हो रहे हैं, फ़ायदा पहुंच रहे हैं उनको, ulearn का सिस्टम और एक आम अकेडमी का सिस्टम जिसमें आप बैग उठाते हैं, कंधे पर लादते हैं और फिर आप खुद जाते हैं वहाँ पर प्रैक्टिकली क्लास लेते हैं, वो बेहतर है या जो ulearn का एक सिस्टम है जिसमें घर बैठकर भी बच्चे पढ़ सकते हैं, वो सिस्टम ज़्यादा बेहतर है?
अब देखा जाए ना, अब अकेडमी आएंगे दो बजे, आप घर से आएंगे, आधा घंटा रेस्ट किया, आधा घंटा खाना खाया, तीन बजे आप अकेडमी की तैयारी शुरू कर देंगे। बैग आया, बैग रखा, बैग पहना, अकेडमी चले गए। चार घंटे अकेडमी में बैग, घर आए थके हुए, बैग रखा, अगले दिन वही बैग उठा के कॉलेज। ना आप अकेडमी का काम करें ना आप कॉलेज का काम करें, और चार घंटे जाके उधर फटीग ही है आपके लिए। मैं क्या करता था, maximum forty five minutes, forty five minute दस मिनट की वीडियो होती थी जो अगले दिन टॉपिक पढ़ना होता था। जबकि अगर आप जाए ना कॉलेज में, कॉलेज में फोर्टी फाइव मिनट्स का लेक्चर होता है और वही टॉपिक मैं दस मिनट में करता था। बहुत ज़्यादा टाइम सेविंग था। शाम के वक्त मैं खेलने चला गया था, अपनी वो जो फिटनेस है वो भी बहाल रही फिर।
ठीक है। अच्छा, दूसरा मुझे ये बताएं, वो बच्चे जो ulearn की तरफ आना चाहते हैं, जो उससे फ़ायदा उठाना चाहते हैं, उनको आप क्या मैसेज देंगे? क्योंकि जिस तरह आपने तज़किरा किया कि आप कम टाइम में जो आपका सीखना चाह रहे थे किसी भी सब्जेक्ट के हवाले से, वो आप बहुत आसानी से सीख लेते थे।
असल देखा जाए ना, अब मेरे कॉलेज में हुआ ये कि मैं कॉलेज का नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन मैथ्स का सिलेबस हमारा बहुत आखिर में जाके कंप्लीट हुआ। मेरा ख्याल है दस पंद्रह दिन रह गए थे, तो हमने पूरी चार चैप्टर जो ट्रिग्नोमेट्री है, मेन पार्ट है मैथमेटिक्स का, वो रहता था, उसकी मैंने वीडियो पहले से देख ली हुई थी।
सही।
तो जो स्टूडेंट्स होते हैं ना, उनको होता ही है कि अम्मी अबू कह रहे हैं कि बच्चा लैपटॉप पे लगा रहेगा, लैपटॉप मैं भी लगा रहता था, लेकिन जिसने पढ़ना है वो क्लास में भी पढ़ेगा, उसने इधर भी पढ़ना है।
अच्छा।
तो उनका बस एक एक था कि ऑनलाइन है। मैं उनसे यही कहता हूँ कि ऑनलाइन है, रिकॉर्डेड है, जब दिल चाहे अभी आप के टू जाके बैठ जाओ, उधर भी लेक्चर सुन लो अगर वाईफाई एक्सेस है।
ठीक है। मतलब इसमें कोई एरिया, कोई जगह मुख्तस नहीं है, आप किसी भी मुल्क से आपका ताल्लुक़ है, आप पाकिस्तान की किसी भी शहर से वाबस्ता हैं, बहुत आसानी से आप ulearn की सर्विसेज से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं।
अगर मैं जैसे मैं गया हूँ कॉलेज, पहले दिन मैंने टॉपिक मिस कर दिया, अब मुझे पूरा चैप्टर समझने में मुश्किल आएगी। अब मैं क्या करूँगा, टॉपिक मिस हो गया, मैं झेलम गया हूँ या किसी और जगह गया हूँ, मैं वो वीडियो देख लूँगा। अगले दिन मैं कॉलेज गया, दो दिन बाद गया, अगले दिन के पीछ पिछले दिन की वीडियो देख गया, तो फिर मेरा कोई टॉपिक मिस नहीं होगा, जिसकी वजह से जो एक हर्डल क्रिएट होती है ना कि मुझे अगला टॉपिक नहीं समझ आ रहा, फिर वो फिल अप होती रहती है खुद ब खुद।
ठीक है। अच्छा, जिस तरह आपने बताया, जिस तरह आप मिसाल के तौर पे कोई स्टूडेंट जहलम गया हुआ है और वो वहाँ पर बैठकर भी लैपटॉप पर आसानी से ऑनलाइन पढ़ सकता है, ये आया कि कोई लॉगिन पासवर्ड आपको मिलता है या क्या तरीकाकार होता है, ये ज़रा ऑडियंस को आप बताएं।
सबसे पहले तो रजिस्टर करें ना, रजिस्टर करके अपनी इन्फॉर्मेशन डालें, आपका बोर्ड कौन सा, नेम वगैरह और ईमेल एड्रेस, ulearnlms dot com, ठीक है।
इसकी कोई website है? ठीक है।
अब उसमें आप डालें, आपको मेल आ जाएगी, उसमें आपका पासवर्ड और आपका जो ईमेल एड्रेस है वो। उसके बाद आपको बाय करना पड़ता है। अब बाय करना मुझे बहुत ज़्यादा ना ये कॉस्टली नहीं लगा, मैं साल का बीस हज़ार था, जबकि अगर आप अकेडमी जाएंगे तो महीने का दस हज़ार है।
ठीक है।
कॉलेज
अच्छा, ये आप मतलब आपका खर्चा भी कम हो सकता है या आप ठीक है।
बहुत ट्रांसपोर्टेशन का ख़र्चा बहुत कम हुआ है मेरा। हम्म, तो उसके बाद जो अकेडमी अकेडमिक फ़ीस है वो मेरी बहुत कम रही है।
हाँ, क्योंकि भारी भरकम खर्चे जो हैं वो बड़े उठाने पड़ते हैं। मतलब मैं ऐसे ही फैमिलीज़ को जानता हूँ, ऐसे पेरेंट्स को जानता हूँ जो अपनी बच्चों को कहते हैं जी कि हमारी एक बड़ी ज़िम्मेदारी है कि हम इनको खुद छोड़ने जाते हैं, लेने जाते हैं, तो ये उस ज़िम्मेदारी से आज़ाद हो सकते हैं। ulearn एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें आप अपनी बेटी को, अपनी बहन को घर में ही बिठाए हुए जो है वो कुछ भी क्लासेस और Online lectures दे सकते हैं।
ले सकते हैं, सही बात।
ठीक है।
और जाके अकेडमी की फ़ीस वगैरह तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता था। आप जाएं उधर जाके बाय करें, जो आपका कोर्स है, आपका प्री मेडिकल है, इंजीनियरिंग है या आई सी एस है, आपने बाय करें, उसके बाद जाके आप पढ़ना शुरू कर लें, एक दिन के अंदर आपको एक्सेस मिल जाता है फिर।
अच्छा, जो लोग स्टूडेंट्स बिलखुसूस जो आपको देख रहे हैं ना, उनका एक सवाल ये भी है, आपने आगे स्टार्ट में कहा कि आप सीज़न भी देखते रहे, जबकि जो पेरेंट्स हैं उनकी तरफ से ये बड़ी कोशिश होती है कि बच्चों से मोबाइल भी दूर रखा जाए, लैपटॉप भी दूर रखा जाए।
हाँ। हम्म।
आपने कहा कि आप लैपटॉप से पढ़ते रहे, आप सीज़न भी देखते रहे, आप खेलते कूदते भी रहे, ये सारा कुछ आप कैसे करते रहे?
अब हुआ ये कि इसमें ना एक पोर्टल है जिसमें आप अपने वालिद साहब या वालदा का ना ईमेल एड्रेस डाल दें। अब जो मेरे एम सी क्यूज़ करूँगा, जो मेरी उसकी परफॉर्मेंस होगी वो अम्मी अब्बू को भी जाएगी वापस।
अच्छा, ठीक है। अच्छा, बाज़ बच्चे जो ऐसे होते हैं वो तो टेस्ट छुपा लेते हैं पेरेंट्स, अब ऐसा भी नहीं होगा।
हाँ हाँ, अब ऐसा नहीं होगा, अब उसका ग्राफ जाएगा, मुझे भी आएगा कि मैं इस चीज़ में लैग कर रहा हूँ, मुझे इसमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, तो फिर इसका भी मुझे
ठीक है। ठीक है। तो अच्छा, पेरेंट्स जो हैं वो फिर आपको जब उन्हें अंदाज़ा हुआ, जिस तरह आप कह रहे हैं कि आपका जो रिज़ल्ट होता था वो भी आपके पेरेंट्स या आपके बड़े भाई बहन देख सकते थे, फिर वो भी आपको पुश करते होंगे कि अच्छा बच्चा लैपटॉप पे अगर हम पढ़ रहे हैं ऑनलाइन तो ये ठीक समझ में जा रहा है।
ठीक, हाँ ठीक समझ में जा रहा है। क्योंकि मैं शुरू शुरू में मुझे केमिस्ट्री में मुश्किल थी, अब्बू आके मुझे समझाया कि यार केमिस्ट्री में टाइम दे, मेरा तो रिजल्ट पता लग रहा है, फिर मैं केमिस्ट्री पे और टाइम दिया तो फिर फ़ायदा हो गया।
अच्छा हमाद, मुझे ये बताइएगा, आपको कभी किस लम्हे में जाकर ये डर तो नहीं रहा कि मैं ऑनलाइन पढ़ रहा हूँ, मैं कहीं फेल ना हो जाऊँ, मेरे उस तरह नंबर ना आए? एक वो बच्चे जो फिज़िकली तौर पर अकेडमीज़ में जाकर पढ़ रहे हैं, लेक्चर ले रहे हैं, वो अच्छे नंबर ले जाएंगे, आप क्या समझते हैं?
असल में ये फितरी है। अब जब भी आप किसी अकेडमी के टाइम सामने से गुजरोगे, बेशक आप कहीं जा रहे हो, लेकिन आपको देख के फिक्र होगी कि यार वो लोग पढ़ रहे हैं, मैं अभी बाहर घूम रहा हूँ।
अच्छा।
लेकिन आप जब घर जाओगे, घर जाके पढ़ोगे और अगले दिन जाके उन बच्चों से अच्छा आपको कंसेप्ट होगा, तो फिर वो टेंशन वगैरह ख़त्म हो जाती है।
अच्छा, जिस तरह आपने बताया कि ये टाइम जो है उसको सेव करता है, टाइम को बचाता है, आप स्टूडेंट्स को क्या सजेस्ट करेंगे कि वो फिज़िकली तौर पर क्लासेस लें या घर बैठकर ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं?
मैं उनको सजेस्ट करूँगा कॉलेज लाजमी जाएँ, अकेडमी जाने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि अकेडमी चार घंटे का है, अकेडमी जाने का कोई फ़ायदा नहीं है।
अच्छा।
कॉलेज जाएँ और शाम टाइम इस एल एम एस से पढ़ें, क्योंकि अगर 45 मिनट्स और 40 और चार घंटे बहुत फ़र्क है इसमें, और उन सब सवा तीन घंटे में आप बहुत ज़्यादा आप फैमिली टाइम दे सकते हो, आप अपने ऊपर टाइम लगा सकते हो, आप खेलने जा सकते हो। तो फिर इसका मैं कहूँगा उनको एल एम एस लें, लेकिन कॉलेज भी लाजमी लें।
क्योंकि अगर हम स्टूडेंट्स की रूटीन की बात करते हैं तो बच्चे सुबह स्कूल जाते हैं, फिर अकेडमी जाते हैं, फिर उसके बाद आते हैं, उसके बाद थक हार कर जो है वो सो जाते हैं, उनकी कोई लाइफ नहीं और बचपन सारा ऐसे ही गुजर जाता है। तो आप समझते हैं कि ulearn एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिससे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, ना सिर्फ सीख सीख सकते हैं बल्कि कम वक्त में सीख सकते हैं।
हम्म, बिल्कुल ऐसे। और साथ साथ टाइम बचत, और आप कॉलेज का कॉलेज में ध्यान दो, और अगर आप चाहते हो तो ulearn में टेस्ट का भी अपना एक पोर्टल है जिसमें हफ्ते में तीन टेस्ट अपलोड होंगे, दो दिन या एक दिन के गैप के साथ।
ठीक है, ठीक है।
अगर आपके कॉलेज में टेस्ट नहीं हो रहे तो आप इसमें टेस्ट दो, और जब आपके आपको एक दिन बाद रिजल्ट आ जाएगा, उस जो आपने शॉर्ट क्वेश्चन अटैम्प्ट किया उसके वाले से दो दो नंबर जो शॉर्ट में लॉन्ग में आपको एम सी क्यूज़ का आंसर रिजल्ट वगैरह उसी वक्त मिल जाएगा।
और जो बच्चा टेस्ट में फेल हो जाता है और वो टीचर से दोबारा सीखना चाह रहा है, किसी सब्जेक्ट में उनकी उसकी कन्फ्यूजन है या कमज़ोर है किसी सब्जेक्ट में, वो अपनी फिर स्किल्स को या पढ़ाई में मज़ीद किस तरह बेहतर हो सकता है?
अव्वल तो इन्होंने अब जो शुरू किया कि जूम कॉल, अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ आ रही तो आप टीचर के साथ वीडियो कॉल कर सकते हो या जूम कॉल कर सकते हो, या फिर आप टीचर को कह दो कि मुझे ये चैप्टर नहीं समझ आ रहा है या इसका मुझे ये पॉइंट नहीं समझ आ रहा, तो उसके अलावा वीडियो आ जाएगी।
ठीक है, ठीक है,
क्योंकि अब जिस तरह ये रिजल्ट है उसके बाद जितना कंसेप्ट है उतना आपको फ़ायदा है।
ठीक है। अच्छा, जिस तरह हमने अभी तज़किरा किया कि अगर आपको कुछ समझ नहीं आता, किसी सब्जेक्ट में आप कमज़ोर हैं, तो आप मुतल्लिका टीचर से राब्ता कर सकते हैं। इसके लिए भी कोई टाइम मुख्तस होता है या आप किसी भी टाइम सर को मैसेज या कॉल कर सकते हैं?
देखिए टाइम अब ये तो नहीं ना हो सकता कि आप लेट नाइट उनको फ़ोन, अब आप उनको आठ से दस रात दस बजे तक जिस मर्जी टाइम पे करें, विद इन फिफ्टीन मिनट्स मैक्सिमम आपको आ ही जाता है मैसेज।
ठीक है। अच्छा। अच्छा, ये ये वैसे बड़ी एक अच्छी बात है ulearn के प्लेटफॉर्म से कि आपको पंद्रह मिनट के अंदर अंदर टीचर की तरफ से रिस्पांस आ जाता है।
हाँ जी।
लेकिन अगर इसके बरक्स हम दूसरा एक पैराए में जाकर देखें कि एक वो एकेडमी जिसमें आपको प्रैक्टिकली खुद भी जाना पड़ता है, उसमें आपको आधे दिन का या एक पूरे दिन का इंतज़ार करना पड़ता है कि आप कल एकेडमी जाएंगे और फिर टीचर से आप पूछेंगे कि मैं इस सवाल में मुझे समझ नहीं आई और इसका फार्मूला क्या है।
क्योंकि क्लास में अमूमन बच्चा शाय होता है कि पता नहीं मेरा सवाल अच्छा है अभी नहीं, या सर वापसी डांटे ना कि मैंने इसको पहले बता दिया, तो उससे अच्छा बंदा फिर यहाँ से सवाल कर ले तो फिर कोई टेंशन वगैरह।
अच्छा, जो बच्चे जिन बच्चों में कॉन्फिडेंस नहीं होता, जिस तरह आपने तज़किरा किया कि कुछ बच्चे शाय होते हैं या जिन्हें फोबिया होता है, वो बोल नहीं पाते इतने ज़्यादा क्लास में, क्योंकि अब अब तो ऐसा सिस्टम आ चुका है, अब, अब को क्लासेस होती हैं, इसमें लड़कियां भी हैं लड़के भी हैं, उसमें कुछ फीमेल जो हमारी बहनें हैं उनको बड़ा मसला आता है कि वो सवाल पूछ नहीं पाती, उनको आप क्या सजेस्ट करेंगे कि ulearn प्लेटफॉर्म पर आ जाएं?
अब मैं तो कहूँगा लाजमी है, क्योंकि आपका टाइम भी बचेगा और आपको सवाल पूछने में कोई दिक्कत नहीं महसूस होगी।
अच्छा, ठीक है,
सवाल करें, टाइप करना है सिर्फ, टाइपिंग तो हर बच्चा जानता है, टाइप करें और आपको रिजल्ट आ जाएगा।
ठीक है। अच्छा, दूसरा मुझे हमाद एक एक चीज़ ये भी बताएं ना कि वो बच्चे जो जानना चाहते हैं कि ulearn जो है एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें बहुत कुछ चीज़ें सीख सकते हैं आप और कम वक्त में सीख सकते हैं, और एक बच्चा वो है जो एकेडमी से सिर्फ सीख रहा है, उसको और उसको आप क्या कंपैरिजन करते हैं, कौन सा ज़्यादा फ़ायदे में रहता है?
देखिए फ़ायदे में क्या है, मेरे दो तीन दोस्त हैं बल्कि ज़्यादा हैं जो अकेडमी जाते हैं, ठीक है।
अच्छा।
अकेडमी जाके मैं उनका कॉलेज परफॉर्मेंस देखा जाए ना तो कॉलेज परफॉर्मेंस भी उनका ख़राब होता है और और अकेडमी परफॉर्मेंस भी उनकी होती है। कॉलेज से भी प्रेशर आ रहा है कि बच्चे रिजल्ट नहीं आ रहा, अकेडमी से भी प्रेशर आ रहा है। उसके बदले अगर आप इधर जाएँ, देखें टाइम कितना बच रहा है आपका, जितना टाइम बचेगा, time is money right now, जितना आपका टाइम बचेगा उतना आपका फ़ायदा है।
बिल्कुल ठीक।
तो जहाँ पे टाइम बचेगा उधर फ़ायदा है। तो मैं कहूँगा एल एम एस पे बहुत ज़्यादा फ़ायदा है।
ठीक है। अच्छा साथ हमाद मुझे ये भी आप बताएं, वो बच्चे, वो फैमिलीज़ जो लैपटॉप को अफोर्ड नहीं कर पाते, वो सिर्फ मोबाइल और वाई इवन के कुछ फैमिलीज़ में के घरों में जो है वो इंटरनेट भी अवेलेबल नहीं होता, और वो लोग जिनके पास लैपटॉप नहीं है, अफोर्ड नहीं कर सकते, आया कि वो मोबाइल से भी ulearn की सर्विसेज से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं?
सिर्फ दो चीज़ें चाहिए, एक एंड्रॉयड और दूसरा इंटरनेट। इन दोनों चीज़ें के साथ बस और कुछ भी नहीं चाहिए। और आप वीडियोस वगैरह देख सकते हो ना।
और पैशन चाहिए।
पैशन तो लाजमी है ना, पैशन के अलावा तो बंदा क्लास में भी नहीं पढ़ता।
ठीक है, ठीक है। अच्छा, वो बच्चे जिनका ग्रेड अब कम आया है, जिनको आप देखते रहे हैं, जो फिज़िकली तौर पर अकेडमीज़ में जाते रहे हैं, उनकी निस्बत एक आप हैं जिनके बड़े अच्छे Marks आए हैं और ulearn की सर्विसेज से आप फ़ायदा उठाते रहे हैं, घर में बैठकर पढ़-, पढ़ते रहें और ना सिर्फ पढ़ते रहे हैं बल्कि वो जनाब सीज़न भी देखते रहे हैं, वो गेमें भी खेलते रहे हैं और बाहर जाकर क्रिकेट भी खेलते रहे। तो ये एक बड़ी अच्छी बात है जनाब कि आपकी तमाम तरह एक्टिविटीज़ भी जारी रहती हैं और साथ ही साथ आप ऑनलाइन पढ़ भी लेते हैं। उन बच्चों को आप क्या सजेस्ट करेंगे?
देखें अब जितना आप, मैं उनको सजेस्ट करूंगा अपने लिए टाइम दें। जब तक आपका दिमाग फ्रेश नहीं होगा, आपका माइंड फ्रेश नहीं होगा, आपको एक चीज़ भी नहीं समझ आएगी।
ठीक है,
जो आप चीज़ आपने दस दफ़ा पहले पढ़ी हुई है वो भी आपको समझ नहीं आएगी। क्योंकि जिस तरह देखा जाए ना, अकेडमी जाके बिल्कुल बच्चा फटीग में थक जाता था ना, उसके लिए अपना कोई टाइम होता था। देखें इस बार ही पेपर्स हैं कंसेप्चुअल, एप्लीकेशन बेस और थोड़ा सा बुक्स हैं, ठीक है। जितना आप कंसेप्ट पढ़ सकते हैं, जितना आप अपनी एवरीडे रूटीन में देख सकते हैं कि मैं इस लॉ को किस जगह अप्लाई कर सकता हूँ, उतना आपका फ़ायदा है। और ये आगे आपको entry test में भी बहुत फ़ायदा देगा, यूनिवर्सिटीज़ के entry Test है।
बिल्कुल ठीक। Hammad, last but not the least, हम जब अकेडमी की बात करते हैं जिसमें फ़िज़िकली तौर पर स्टूडेंट ख़ुद बस्ता जो है अपने ऊपर लाद कर अपने हाथ में थामे जो है अकेडमी जाता है, उसमें आप एक से दो बार जब टीचर से सवाल करते हैं वो टीचर बड़ा इरीटेट होता है, वो कहता है जी लेक्चर जब एंड हो जाएगा फिर मेरे से दोबारा आप पूछना। और एक ऑनलाइन सिस्टम जिसमें वीडियोस अपलोड हैं, आप आस्क की जिस तरह आपने ऑप्शन बताई उसमें भी एक ऑप्शन है, वो ज़्यादा बेहतर नहीं है ulearn की? एक
देखें अगर मैं जिस तरह पढ़ रहा हूँ ना एक चीज़ ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल्स, अब मैंने ऑक्सीडेशन का ही नहीं पता जो मेन चीज़ है, और सर आपके कहें कि यार लेक्चर के बाद आके पूछना, फिर मुझे पूरा लेक्चर क्या समझ,
ठीक है। और फिर ऐसा होता है ना कि स्टूडेंट सवाल भी भूल जाता था।
तो फिर मुझे पूरा लेक्चर क्या समझ आएगा। तो उसके बदले अगर आप अव्वल तो ये video देख लो, video में पहले ऑक्सीडेशन भी बता देंगे और आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। नहीं समझ आया तो फिर आप सर से पूछ लो, फिर सर आपको एक नई video बना लेंगे जो आपके लिए और ईजी होगी।
ठीक, और वो सिर्फ उस बच्चे के लिए फ़ायदेमंद नहीं होगी बल्कि तमाम स्टूडेंट्स वो उस video पर को देखेंगे, उस website पर जाएंगे, तमाम स्टूडेंट्स इससे फ़ायदा उठा सकते हैं।
फ़ायदा हासिल है। जी जी।
जो ऑडियंस है, जो यंग स्टूडेंट्स आपको देख रहे हैं, जो आपकी तरह जो है Marks लेना चाह रहे हैं, उनको आप क्या मैसेज देंगे आखिर में?
उनको मैं अव्वल तो ये कहूँगा कि अपने लिए टाइम निकालें और जितना अपना टाइम बचा सकते हैं, जिस तरह आप एल एम एस पे पढ़ सकते हैं पढ़ें। अकेडमी में जाके चार घंटे बिला वजह, बिला वजह भी नहीं कह सकते, लोग कुछ बच्चे होते हैं जो पढ़ना चाहते हैं अकेडमी में पढ़ते हैं, लेकिन अगर आपको अकेडमी जाके आप थक रहे हैं, उससे जब अगर आप अच्छा है कि आप चार घंटे के बजाय एक घंटा लगाएं, एल एम एस पे पढ़ें।
ठीक है।
अगर आप एल एम एस से फ़ायदा हासिल करें और अगर आपको छुट्टी हो जाए, कोई लेक्चर मिस हो जाए, तो आप इससे दोबारा वीडियो देख के आपका अगले दिन का जो कॉलेज का लेक्चर है वो फिर आपको समझ आ जाएगा।
अच्छा हमाद, जो लोग हमें देख रहे हैं उनको और वो जानना ये चाहते हैं कि एल एम एस दरअसल है क्या?
असल में देखा जाए ना, एल एम एस एक onlineewebsite है जिसमें आपको हर टॉपिक की वीडियो, उसका कंटेंट, उसके शॉर्ट क्वेश्चन, उसका अगर कोई रिलेटेड न्यूमेरिकल है उसके न्यूमेरिकल और उसके एम सी क्यूज़।
ठीक है।
इसके अलावा आपका क्या रह जाता है टॉपिक के अलावा, तो हर टॉपिक के हवाले से हर सब्जेक्ट का हर चीज़ उसमें मौजूद है। तो एल एम एस का ये फ़ायदा, जितना, क्योंकि दुनिया आगे ऑनलाइन है, जितना आप ऑनलाइन पढ़ सकते हैं, जितना आप ऑनलाइन इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं, आपको फ़ायदा है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल, क्योंकि सवाल इतने ज़्यादा हैं, अब आप हमारे साथ हैं, इतने नंबर हैं और जो लोग देखने वाले हैं उनके जहनों में भी सवाल होंगे। आखिरी सवाल ये है कि एक वो बच्चा जो कि अकेडमी में है और दूसरा वो जो कि ऑनलाइन पढ़ रहा है, ग्रेड्स का बहुत फ़र्क होता है, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन का बहुत फ़र्क होता है। मेरे ऐसे दोस्त हैं जो मुझसे राब्ता करते हैं, जी मेरा छोटा भाई है, उसको हम किस अकेडमी में करवाएं जिसकी एजुकेशन जो है वो बेहतर हो, पढ़ाई जल्दी समझ में आ रही। तो ulearn आप समझते हैं ये वो वाहिद इदारा है जहाँ पर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन बहुत बेहतर है?
देखें, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन तो मैं जिस तरह कहूँगा ना, जो इनका वीडियोज़ का मयार है, क्योंकि इन्होंने मेरा ख्याल है लाइट बोर्ड इस्तेमाल किया और जितना इसमें अच्छी रेजोल्यूशन आती है, हम्म।
ठीक है।
क्योंकि अगर आप क्लास में लेट पहुँचे हो, पीछे बैठे हो, नज़र नहीं आता बोर्ड पे किस, ठीक है, तो मिस हो जाता है।
हाँ, ये एक बड़ा इशू है।
आपको साथ वाला दोस्त तंग कर जाता है, कोई पॉइंट मिस होता है तो आपका पूरा लेक्चर ख़राब हो जाता है, रेस कर देते हैं, वो सवाल लिख रहे होते हैं बच्चा, सर पे टीचर रेस कर लेता है।
बाज़ दफ़ा टीचर रेज भी कर देते हैं बोर्ड।
तो जितना आप देखें रिकॉर्डिंग का फ़ायदा क्या है, जिस टाइम मर्जी चाहे, जितना जहाँ से आप वापस पाँच दस सेकंड रिवाइंड कर ले, उतना आपको फ़ायदा है फिर।
बिल्कुल ठीक है जनाब, हर चीज़ डिजिटलाइज हो रही है with the passage of time. अगर आप भी ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं, घर बैठे इस सर्विसेज से इस्तेफ़ादा हो सकते हैं, तो ulearn से मुंसलिक हो जाएं ताकि ये आपके लिए ज़रूर फ़ायदेमंद हो। इसी के साथ अपने मेज़बान हमज़ा ज़ेब को इजाज़त दें। अल्लाह निगहबान।